महिला एवं बाल विकास परियोजना अधिकारी ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के पोर्टल पर फेक केसों की शिकायत पिंजौर पुलिस में दी। महिला एवं बाल विकास परियोजना अधिकारी पिंजौर ने डीसीपी पंचकूला के माध्यम से पिंजौर पुलिस को शिकायत में बताया कि प्रधान मातृ वंदना योजना के पोर्टल पर फेक केसों की सूचना बारे विभाग द्वारा चलाई जा रही प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत डाटा एंट्री ऑपरेटर की विभिन्न मेल पर प्रदान की गई थी। इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर द्वारा गर्भवती महिला को पहली गर्भावस्था में होने पर तीन किस्तों पर एक हज़ार, दो हज़ार और तीसरी किस्त दो हज़ार, कुल तीन किस्तों की राशि पाँच हज़ार राशि प्रदान की जाती है, जिसका ऑनलाइन पोर्टल पर फार्म भरा जाता है। उसके बाद W C D P O द्वारा पहले हमारी यह दोनों आईडी किसी के द्वारा हैक कर ली गई थी तथा उनके द्वारा पोर्टल पर फेक केस 20 मई से 30 मई तक फीड करके उनके खातों में राशि डाल दी गई है। जब दफ्तर को इस बारे पता लगा और स्टेटस चेक किया गया तो पाया गया कि 1319 किश्तें यानी चार सौ उनतालीस केस जो ब्लॉक के अलग अलग आंगनवाड़ी केंद्रों से भरे गए थे, चेक करने पर पाया गया कि सभी केस उन संबंधित आंगनवाड़ी केंद्रों के नहीं हैं और ना ही आंगनवाड़ी कार्यकर्ता द्वारा भरे गए थे। केस सुपरवाइजर ने भी वेरीफाई नहीं किए थे, ना ही पोर्टल पर डाटा ऑपरेटर द्वारा भरे गए, क्योंकि इस दौरान विभाग अधिकारी स्वास्थ्य खराब होने के कारण छुट्टी पर थी, ना ही सीडीपीओ मैडम द्वारा एसओ लेवल अप्रूव किया गया था। पिंजौर पुलिस को दी शिकायत में बताया गया कि जानकारी मिलने के उपरांत इस विषय पर उच्च अधिकारियों को लिखित में शिकायत भी दी गई है, परंतु उसके बाद भी इन केसों की पेमेंट हो गई। इस स्कीम का लाभ तीन किस्तों में दिया जाता है। किसी लाभार्थी को एक साथ तीन किस्तों का लाभ अक्सर नहीं दिया जाता और इस तरह के केस बहुत कम होते हैं, परंतु उक्त सभी केसों में हर केस की तीनों किश्तें एक साथ भरकर लाभ दिया गया है। ब्लॉक स्तर पर जो केस भरे जाते हैं उनमें से कई केस कुछ ऑनलाइन कमी होने के कारण वापस करेक्शन क्यू में आ जाते हैं, लेकिन इन फेक केसों में भी एक भी केस करेक्शन क्यू में नहीं आया। और इस तथ्यों से प्रतीत होता है कि किसी व्यक्ति द्वारा स्कीम की आईडी हैक करके कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। जिसने भी आईडी हैक करके ये फार्म भरे हैं उसके खिलाफ जांच की जाए। पिंजौर पुलिस इस संबंध में शिकायत दी गई है और पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच का काम शुरू कर दिया है।